उत्तराखंड से अजीब मामला सामने आया है। यह युवक ने पहले युवती को अपने प्यार के जाल में फंसाया और फिर फर्जी निकाहनामा तैयार कर युवती से शादी और फिर उसके साथ दुष्कर्म किया। हालांकि जब युवती को अपने साथ हुई फर्जी निकाहनामा का पता चला तो उसने हाईकोर्ट में मामले की शिकायत की। इसके बाद हाईकोर्ट के आदेश पर रुड़की की गंगनहर कोतवाली में आरोपी के खिलाफ मुकदमा दर्ज हुआ। आपको बता दें कि गंगनहर कोतवाली क्षेत्र निवासी एक युवती की वहीं क्षेत्र में रिश्तेदारी है। इस दौरान रिश्तेदारी में एक युवक से युवती की दोस्ती हो गई। इसके बाद दोस्ती प्यार में बदल गई, लेकिन दोनों ने अपने परिजनों को इसकी भनक तक नहीं लगने दी। ऐसे में युवक ने संबंध बनाने का दबाव बनाया, लेकिन युवती ने शादी करने की बात कही। इस पर युवक ने फर्जी निकाहनामा तैयार करा लिया। फर्जी कागज पर वो युवती को लेकर रजिस्ट्रार कार्यालय में पहुंचा और बताया कि उन्होंने शादी कर ली है। उसने शादी दर्ज कराने के लिए भी आवेदन किया है। उसने युवती को बताया कि वो शादी के बारे में परिजनों को बाद में बताएंगे। इसके बाद वो काफी समय तक युवती से संबंध बनाता रहा। इस बीच युवती ने ससुराल में रहने की बात कही तो युवक बहाने बनाने लगा। युवती को शक हुआ तो उसने छानबीन की। इसके बाद पता चला कि उसने फर्जी निकाहनामा बनाया है। इसके बाद पीड़िता ने हाईकोर्ट में कार्रवाई की गुहार लगाई। अब हाईकोर्ट के आदेश पर गंगनहर कोतवाली पुलिस ने जांच शुरू कर दी है।
उफ, इस वक्त हल्द्वानी का बढ़ता तापमान, ऐसे में हम बताएंगे आपको कैसे बचाएं इससे अपनी जान। जी हाँ, जहां इस वक्त हल्द्वानी में गर्मी हो रही है रिकॉर्ड तोड़, ऐसे में आज ही आइए डिज्नीलैंड वाटर पार्क बेल बाबा मंदिर के पास थ्रू रामपुर रोड। अब अगर यहाँ आने का आपने बना ही लिया है मन, तो अब जल्दी आ जाइए करने लॉट्स ऑफ फन। अब यहाँ आने के लिए आपको चाहिए होगी लोकेशन, तो लीजिए बेल बाबा मंदिर के पास रामपुर रोड, नाम है Disneyland water park, best for your summer vacation. यहाँ आपको मिलेगा ढेरों सारे फन गेम्स, एक क्लीन कैफेटेरिया और बहुत बड़ा स्विमिंग पूल जिसमें आप कीजिए मस्ती फुल।